नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में लगाएँगे रैंकिंग टेस्ट। और रैंकिंग टेस्ट में क्या होगा, इसमें व्यक्तियों की संख्या यानी न्यूनतम संख्या वाले प्रश्नों को देखेंगे। सबसे पहले दोस्तों, इसमें दो प्रकार के सवाल बनते हैं। जब दो व्यक्ति होंगे, उसका आगे से स्थान दिया होगा या पीछे दिया होगा और उनके बीच में कुछ न कुछ व्यक्ति जरूर बैठे होंगे, तो प्रश्न पूछेगा कि बताइए लड़कों की न्यूनतम संख्या कितनी होगी और अधिकतम कितनी होगी। अभी फिलहाल हम न्यूनतम वाला बता रहे हैं, अधिकतम वाला बहुत आसान होता है, उसको भी अभी हम समझा देंगे। तो देखिए, न्यूनतम वाले जो सवाल बनते हैं ना, मैक्सिमम स्टूडेंट गलत कर देते हैं। वो क्या करते हैं, कई बार तो ये ऐसा कर देते हैं कि जैसे मोहन पीछे से सातवां दिया है और शोभन आगे से छठा दिया हुआ है, तो यहाँ पर इसको जोड़ देंगे। सात और छः कितना होता है, तेरह, ठीक है ना। और राम इन दोनों के बीच में खड़ा है, इसका मतलब एक ही व्यक्ति खड़ा है, इसको भी जोड़ देते हैं, तो बोल देंगे चौदह आया है। तो दोस्तों ये चौदह जो आया है ना, ये अगर पूछता लड़कों की अधिकतम संख्या, क्या पूछता, अधिकतम संख्या, याद रखिएगा, जब ये पूछता अधिकतम संख्या बताइए तब आपका ये वाला आंसर होता है। अधिकतम में कोई दिक्कत ही नहीं है, जो भी व्यक्ति बैठे होंगे लेफ्ट राइट तो बताएगा ही, उन दोनों को जोड़ दीजिएगा, जितने लोग बीच में बैठे उनको भी जोड़ दीजिएगा, आपका आंसर निकल आएगा। लेकिन ये सवाल न्यूनतम वाला है, न्यूनतम वाले में देखिए ओवरलैप हो जाता है, ठीक है ना। तो इसमें कैसे निकालते हैं, इसका एक हम फार्मूला आपको बता देते हैं। यहाँ पर दो व्यक्ति हैं, मोहन और शोभन, तो इनके जो दो व्यक्ति हैं ना, तो इन दोनों की स्थितियाँ जो हैं इनका योग कर देंगे, या हम ऐसे कह सकते हैं एक, एक लेफ्ट से एक राइट से, यानी इन दोनों का योगफल शॉर्टकट लिख रहे हैं, लेफ्ट प्लस राइट, इतना योग कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। फिर आपको माइनस करना है, इन दोनों के बीच में जितने भी लोग बैठे होंगे ना उसको लिखना है, तो एक ही लोग बैठे हुए हैं यानी मिडिल, यहाँ पर मिडिल का मतलब होता है जो व्यक्ति के बीच में बैठे होंगे। अब प्लस, प्लस का दो यानी दो जोड़ना भी पड़ेगा। अब दो क्यों जोड़ा है, क्योंकि यहाँ पर दो व्यक्ति होंगे ना, मोहन होगा एक शोभन होगा। जब भी सवाल इस टाइप का बनेगा ना, कम से कम लड़कों की संख्या बताइए, दो व्यक्ति की चर्चा होगी तो दो तो तुम्हें जोड़ना ही है, ठीक है ना। बस ये चेंज हो सकता है, मिडिल में बीच में कितने बैठे हुए हैं, लेफ्ट राइट से स्थान चेंज हो सकता है, लेकिन हर सवाल में आपको दो जोड़ के लिखना है, बस इतना आप याद रखिए, आपका आंसर आ जाएगा। अब देखो यहाँ लेफ्ट राइट यहाँ पर लिखा हुआ है ना, मोहन पीछे से है, यहाँ पर आगे छठा है, यानी सात और छः जोड़ेंगे तो कितना आएगा, सात और छः कितना होता है, तेरह होगा, माइनस। मिडिल में कितने बैठे, मिडिल में तो एक ही बैठा है राम, वन प्लस टू, इस तरीके से कर लेंगे तो तेरह, यहाँ पर दो बार तीन, यानी तेरह में से तीन घटाएँगे तो कितना आएगा, दस आएगा। बस इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। तो इस तरीके से आपको लगाना है, कोई ज़्यादा कठिन फार्मूला नहीं है, बस इसको आप अच्छे समझ लेंगे तो आप पेपर में कर देंगे। इस टाइप के सवाल अक्सर परीक्षा में पूछे जा रहे हैं। यहाँ पर देखते हैं सवाल नंबर दूसरा, एक पंक्ति में ए बाएँ से पंद्रहवें स्थान पर है तथा बी दाएँ से बीसवें स्थान पर है। यदि ए तथा बी के बीच आठ व्यक्ति हैं तो पंक्ति में कम से कम कितने व्यक्ति हैं। अब देखो यहाँ पर भी कम से कम पूछा गया है, तो सबसे पहले इसको जोड़ देंगे, पंद्रह और बीस कितना होता है, लेफ्ट प्लस राइट बताया ना हमने, पंद्रह बीस के पच-, पंद्रह और बीस जोड़ेंगे तो पैंतीस आएगा, माइनस कर देंगे, बहुत आसान फार्मूला है। मिडिल में कितने बैठे हैं, एट प्लस दो तो जोड़ना ही है, बीच की वाली संख्या जो है वो तो जोड़ लिखेंगे ही, और साथ में दो और लिखना है। तो यहाँ पर पैंतीस और माइनस दस, पैंतीस में से दस घटाएंगे तो कितना आएगा, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा पच्चीस हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी दिया हुआ है। अब इसी प्रश्न में अगर पूछ लिया होता अधिक से अधिक कितने व्यक्ति बैठे हुए हैं, फिर आपको क्या करना होता है, जब अधिक से अधिक पूछता तो पंद्रह और प्लस बीस और जितने बीच में बैठे हुए हैं इनको भी जोड़ देंगे, तब ये आंसर कितना हो जाता है पैंतीस, अब पैंतीस और आठ कितना होता है, पैंतीस और आठ तैंतालीस हो जाता। तो ये हमारा आता अधिकतम, क्या आता अधिक से अधिक, यानी अधिकतम जब पूछता तब आंसर ये हो जाता, ठीक है ना। तो इस प्रश्न में, इस सवाल में दोनों प्रश्न हमने क्लियर कर दिया है। अधिकतम वाला बहुत आसान होता है, सिर्फ न्यूनतम वाले में थोड़ा दिक्कत होती है, वो भी हमने आपको बता दिया है। उम्मीद है अब नहीं भूलेंगे। इसी टाइप के सवाल और देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए पूछा गया लड़कों और लड़कियों की एक पंक्ति में पचास से कम छात्र हैं। चलिए पचास से कम छात्र है, इससे कोई मतलब ही नहीं है। रवि जो है एक सिरे से छब्बीसवां है, जबकि सीमा दूसरे सिरे से बाईसवें स्थान पर है। यदि रवि व सीमा के बीच उन्नीस छात्र हैं तो पंक्ति में कितने छात्र हैं। अब देखो यहाँ पर कम पचास से कम बोला है ना, कम से कम छात्र की बात हो रही है, तो आपको वैसे ही लगाना है। यहाँ पर देखिए छब्बीसवां है, यहाँ पर बाईसवां है, तो सबसे पहले छब्बीस और बाईस दोनों व्यक्तियों का स्थान को जोड़ देंगे जो लेफ्ट राइट दिया हुआ है। अब माइनस करना है, इसके बाद जितने लोग बीच में बैठे हैं ये तो लिखना ही है, साथ में दो और लिखना है। इतना आप कर लेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। इसको जोड़ लीजिए, छः दो आठ यानी अड़तालीस आएगा, और ये हमारा आएगा इक्कीस। इसको घटा लेंगे, आठ में एक घटाएंगे कितना आएगा, सात आएगा, और चार में दो घटाएंगे तो दो आएगा, यानी इसका जो राइट आंसर होगा सत्ताईस। देख रहे हैं ना, मतलब आप सेकंडों में भी लगा सकते हैं, कोई भी से ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है। अक्सर सवाल इस टाइप के आते हैं। न्यूनतम वाले आप समझ गए। चलिए अधिकतम वाले देखिए कुल कितने लड़के हैं ना, इस टाइप के भी सवाल बनते हैं। तो यहाँ पर देखिए कुछ लड़के एक पंक्ति में बैठे हैं, पी बाएं से चौदहवें स्थान पर है, क्यू दाएं से सातवें स्थान पर है। यदि चार लड़के पी और क्यू के मध्य बैठे हैं तो पंक्ति में कुल कितने, जब भी पूछेगा ना कुल कितने लड़के हैं या अधिकतम लड़के हैं, तो आपको अभी हमने बताया था उसी कॉन्सेप्ट से लगाना है। इनमें सबको जोड़ दो, चौदहवां स्थान है, इधर कितना है सातवां स्थान है, अब बीच में कितने चार, बस इतना आपको जोड़ देना, आपका आंसर निकल आएगा यानी पच्चीस। तो अधिकतम या कितने लड़के टोटल बैठे हुए हैं इसमें दिक्कत नहीं होती है, दिक्कत कहाँ पे होती है न्यूनतम वाले में, वो भी हमने बता दिया, वो भी आप समझ गए होंगे। चलिए इसी टाइप के एक सवाल और इसको देख लेते हैं। लड़कों की पंक्ति में रमन दाएं से सोलहवें तथा दीपक बाएं से सोलहवें स्थान पर है। इन दोनों के बीच में उतने ही लड़के हैं जो कि कुल का एक बटा तीन है। बताइए इस पंक्ति में कुल कितने लड़के। अब देखिए एक बटा तीन दिया है ना, इसका मतलब जो भी ऑप्शन होगा वो तीन से कटेगा, तो तीन से कौन कट रहा है, अड़तालीस कट रहा है ना, तो इसमें कितने लड़के टोटल होंगे, अड़तालीस होंगे। अब चाहो तो करके देख लो, इधर सोलह इधर सोलह है, सोलह प्लस सोलह तो लिखोगे ही। अब टोटल हमें पता है अड़तालीस है, इसका मतलब अड़तालीस का ही एक बटा तीन करेंगे ना तो सोलह ही तो आएगा, ऐसे भी आप कर सकते थे, तो अड़तालीस आ गया, तो इसका राइट आंसर बी हो गया। तो आपने दोस्तों आज हमने दो टाइप के सवाल आपको सिखाया है, कुल लड़कों की संख्या निकालना यानी अधिकतम लड़कों की संख्या, न्यूनतम पूछता है कम से कम, तो वो भी आप समझ गए हैं, फार्मूला हमने बता दिया डायरेक्ट आपको, ऐसे ही आपको लगाना है। उम्मीद है समझ गए होंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा हो दोस्तों लाइक शेयर भी कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद।